नमस्कार आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स और स्वागत है आपका हमारे खाज सेग्मेंट ट्रेनिंग स्पोर्ट्स में मैं हूँ आपके साथ अभिलाश पुल्वामा में जवानों की शहादत के बाद अब पूरे देश में जहां एक तरह आवाजें उठाई हैं वहीं अब क्रिकेट जगत भी पूरी तरह से एक होता दिखाई दे रहा है भारत पाक मैच को लेकर भी अब संकट के बादल मंडराने लगे हैं और साफ तोर पर विश क्या करेगा इस पर भी सला मश्वरा होना है 28 फरवरी को भारत और पाकिस्तान के क्रिकेट बोर्ड दुबई में मिटिंग करेंगे और इस पर PCV फिलाल मुद्दा उठाने की बात कर रहा है जिस तरह से इम्रान खान के पोस्टर्स को अटाया गया है इम्रान खान की तस्व कि हमले के बाद विश्यकप में भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाले राउंड रॉविन मैच पर संकट के बादल चाहे हुए हैं भारत के पूर्व क्रिकेटर नेता और वलिवूड के सब भी एक आवाज में बात कर रहे हैं कि भारत को पाकिस्तान के साथ विश्यकप में होने वाले भारत पाकिस्तान मैच को लेकर बीसी से बात करेगा भारत ने लंबे समय से पाकिस्तान के साथ द्विपक्षे स्रीज खेलना बंद कर दिया हालां कि बीसी सी आई ने इस कदम के बाद दोनों टीमें सिर्फ आई सी सी की उप्रतियों किताम में ही भीड़ी है लेकिन पुलावा आतंकी हमले के बाद विश्रकप से भी भारत द्वारा पाक के साथ मैच बाइकॉट के अटकले तेज हो चुकी हैं वहीं PCV मैच खेलने को लेकर लगातार बयान जारी कर रहा है कि क्रिकेट और पॉलिटिक्स दोनों मिक्स नहीं करना चाहिए 27 फरवरी से 2 मार्च तक दुबाई में होने वाले ICC के क्वाटरली मिटिंग में PCV और BCP आमने सामने होंगे इस मिटिंग के आखरी दिन PCV भारत से विश्रकप में होने वाले मैच के बारे में बात करेगा हलंकी से पहले ICC के चीफ डेविड रिचर्ड सन कह चुके हैं कि विश्रकप के कारिकरम में कोई बदलाव नहीं होगा सभी मैच कारिकरम के तहती होंगे उन्होंने भारत पाकिस्तान के रिष्टे को लेकर कहा कि खेल विश्रकप से क्रिकेट में लोग एक साथ लाने और दोनों देशों के संबंदों के शुदार ने समुदाय को एक जुट करने में अध्वुत छमता है इसी अधार पर अपने सदस्यों के साथ वो काम करेगा बहराल देखना दिल्चास होगा कि क्या पीसी वी के बिसी से से मिटिंग के बाद भारत पाकिस्तान मैच स्वंबव हो पाता है या नहीं नेक्साइन स्पोर्ट से लब कुमार की रिपोर्ट पुलवामा में च्वाली सी आर पीफ जवानों की शहादत के बाद दिन दिनों पूरे देश में आकरोश का महौल है हर कोई बस अब बदले की मांग कर रहा है और क्रिकेट जगत भी अब इस मामले में चूट होकर सामने आ रहा है बता दे आपको कि दुनिया भर के कई मैदान और भारत के जादातर मैदानों से अब पाकिस्तानी खिलाडियों की तस्वीर को हटाया जो रहा है सबसे पहले तो मोहाली क्रिकेट क्लब ऑफ इंडिया और हिमाचल प्रदेश क्रिकेट असोसियेशन के अलावा अब करनाटक में भी यानि केम चिनना सौमी स्टेडियम में भी इन खिलाडियों की तस्वीर को हटा दिया गया है और साथ ही पाकिसानी क्रिकेटरों की तस्वीरेंभी अभी तक नहीं हताई गई है ऐसे में निषाने पर BCCI भी आया है अलागि BCCI इन हरकतों के लिए जाना नहीं जाता है लेकिन अब देखना होगा कि इस मामले में BCCI क्या आइक्शन लेता है नेक्स नाइन स्पोर्ट्स डेस से अविलाश पांडे के रिपोर्ट 14 फर्वरी को पुलवामा में हुए हमले के बाद देश का घुसा थमने का नाम नहीं ले रहा हर क्षेतर से पाकिस्तान के खिलाब आवाज उठ रही है खेल के मैदान से भी पाकिस्तान विरोधी आवाजें तेज हो गई है करनाटक राज क्रिकेट संग ने देश के कई अन्य राज संगों और क्रिकेट निकायों के नक्षे कदम पर चलकर अपने अम चिम्ना सौम की गैलरी से पाकिस्तान के खिलाडियों की तस्वीर उतारने का फैसले किया है करनाटक राज क्रिकट संग ने कहा हम करनाटक राज क्रिकेट संग में अपने सश्षत्र बलों को अपना समर्थन दिखाने के लिए और पुलवामा में हाली में हुए हमले के खिलाफ अपना मजबूत विरोध व्यक्त करने के लिए इमरान खान सहिद पाकिस्तानी क्रिकेटरों की सभी तस्वीरों को हटा रहे है इससे पहले हिमाचर प्रदेश क्रिकेट असोसीयेशन ने धरमशाला स्टेडियम से पाकिस्तानी क्रिकेटरों की तस्वीर हटाई सबसे पहले क्रिकेट क्लब आफ इंडिया ने इमरान खान की तस्वीर हटाई गया देश पहले आता है हम दो दिन पहले तस्वीर हटा चुके हैं इस सम्वेदन शील स्थिती में देश के समर्थन में हम हैं और कैसी यह नहीं बलकि देश बर में कई अन्य संग भी ऐसा ही कर रहे हैं नेक्स नाइन स्पोर्ट्स डेस से अभिलाश पाढ़ने की रिपोर्ट पुल्वामा में चालीस जवानों की शहादत के बाद पूरे देश के अंदर गुसे का महौल है पूरा देश अब पड़ोसी मुल्क से सिर्फ और सिर्फ बदला चाहता है साफ तोर पर 44 सी आर पिफ जवानों की शहादत विर्थ न जाए इस बात की हर कोई कुहार लगा रहा है बता दें आपको कि इस बात को लेकर क्रिकेट जगत में भी जम कर कोहराम मचा हुआ है 16 जून को भारत और पाकिस्तान का विशुकप में मैच होना है इसे में हर कोई ये कह रहा है कि भारत पाकिस्तान के खिलाब विशुकप में कोई मैच न खेले आए ऐसे में आई-सी-सी के चेरमैन डेविड रिचर्डसन ने भी बड़ा बयां दिया है इस मामले में आई-सी-सी को भी पता है कि कितना संगीद मामला है डेविड रिचर्टसन ने कहा कि हमले में जितने भी जवान शहीद हुए है आईसीसी उनके साथ सांतुना व्यक्त करता है उन्होंने कहा कि भारत और पाकिस्तान के बीच जो भी मैच होगा या नहीं होगा वो सरकार के हाथ में है लेकिन फिलाल इस तरह की कोई अपडेट नहीं आई है कि पाकिस्तान के खिलाब भारत का कोई मैच नहीं होगा डेविड लिचर्टसन ने साफ तोर पर कहा कि कारगिल के दौरान भी भारत और पाकिस्तान के बीच मैच हुआ था तो इस दौरान क्यों नहीं लेकिन आई सी सी का ये बयान फिलाल मौजूदा स्थिती को देखते हुए नहीं आया है आई सी सी भी चौहता होगा कि इस बार स्टैंड बी सी सी आई का क्लियर हो नेक्स नाइन स्पोर्टस डेस्ट से अभिलाश पांडे के रिपोर्ट पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ट ने भारत में क्रिकेट कलब ऑफ इंडिया द्वारा पाकिस्तान के पूर्फ कफटान और मौजूदा प्रदान मंतरी इमरान खान के पोस्टर हटाय जो आने पर ने राशा जाहर की है 14 फर्वरी को जैशे मुहमद द्वारा जमू कश्मीर के पुलवामा में हुए हमले में CRPF के 44 जवानों के शहीद होने के बाद CCI ने शचनिवार को इमरान का फोटो ढखने का फैसला किया इसके अरावा IMG Reliance ने पाकिस्तान सूपर ली याने की PSL 2019 के प्रोडक्शन और पसारंड का करार भी रद कर दिया जबकि से पहले D Sports ने PSL से अपने हाथ खीच लिये थे तिन तमाम गटनाओं के बाद PCB के ने देशक वसीम खान ने एक बयान में कहा है कि क्रिकेट ने हमेशा लोगों और देशों को एक साथ लाने का काम किया है उन्हें ने कहा कि दुर्बागिवाश पाकिस्तान सूपर ली की डिजिटल कवरेज को ब्लॉक कर देना साथ ही पाकिस्तान के पूर्फ कपतवान तता मौझूदा प्रतानमतर इमरान खान के साथ साथ पाकिस्तान के अन्ने दिगज क्रिकेट खिलाडियों के पूस्टर रतिहासे कलबों और इस्थानों से हटा देना बेहत निराशा जनक कदम है वसीम ने कहा कि PCV इस मसले को भारति क्रिकेट कंट्रोल वोर्डर ICC की 28 फ़रबनी को दुबई में होने वाली बैठक में उठाएगी नेक्स नाइन स्पोर्ट्स डेस से अविलाश पांडे की रेपोर्ट जिने दिन में खेले गए तीसरे और आकरी वनियूजिलेंड ने बंगलदेश को 88 रनों से हरा दिया इस जीत के साथ ही मेजबाद ने बंगलदेश का 30 से क्लीन स्वीप भी कर दिया माच में न्यूजलेंड ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 5 विकेट पर 330 रन बनाए जिसके जवाब में बांगलादेशी टीम महस 222 रनों पर अलाउट हो गई कीवितेज गेंदबास टिम साउधी ने 65 रंदे कर 6 विकेट जटके वहीं उनके तीन बल्लेबाज रोस टेलर हेंडरी निकल्स और टॉम लेथम ने अरशटक ठोके बंगलादेश की ओर से शबीर रह्मान ने शटक ठोका उन्होंने 102 रनों की पारी खेली ये शबीर के करियर का पहला बंडे शटक है शटक लगाने के बाद शबीर ने विराट के अंदाज में जश्ट मनाया उन्होंने अपने बल्ले की ओर इशारा करिये जोता है कि उनका बल्ला हर विरोधी को जवाब देता है विराट भी कई माचों में इसी तरह का सेलिब्रेशन कर चुके हैं अलगी शबीर रह्मान की ये पारी बेकार गई और उनकी टीम मैच हार गई जिसके बाद शबीर रह्मान को शर्म आई नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स डेस से अभिलाश पांडी के रिपूर पूलवा आतंकी हमले के बाद भारत में हर जगा पाकिस्तान का विरोध क्या जारा इस विरोध से क्रिकेट जगत भी अच्छोता नहीं रहा है भारत के क्रिकेट कलाव अफ इंडिया यानि की सी सी आई के बाद हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसियेशन एच्पी सीए और पंजाब क्रिकेट संग पी सीए जैसे राज क्रिकेट संगों ने अपने स्टेडियम गैलरी और मुख्यालों से सभी पाकिस्तानी क्रिकेटरों की तस्वीरे हटा दी है एसे में सवाल है कि आखिर बिसी सी आई कब इस पर कदम उठाएगा और बाकी एसोसियेशन की तरह पाकिस्तानी क्रिकेटरों से जूड़ी चीज़ें को अपनी मुख्याले से हटाएगा देश के लोग पुलवामा आतंकी हमले से आहात हैं हर किसी से यह मांग है कि विस्व किसी आई कब अपने मुख्याले से पाकिस्तानी क्रिकेटर से जूड़ी चीज़ें को हटाता है लबकुमार की रिपोर्ट 14 फर्वरी को पुलवामा आतंकी हमले के बाद देश का घुस्ता थमने का नाम नहीं ले रहा हर चितर से पाकिस्तान के खिलाफ आवाजे उठ रही हैं खेल के मैदान से भी पाकिस्तान विरोधी आवाजे तेज हो गई है करनाटक राज क्रिकेट संग ने देश के कई अन र करनाटक राज क्रिकेट संग ने अपने समर्थन दिखाने के लिए पुलवामा में हाली में हुए आतंकवाधी बरबर के खिलाफ मजबूत विरोध व्यक्त करने के लिए कदम उठाया है हम इम्रान खान सहित पाकिस्तानी क्रिकेटरों की सभी तस्वीरे हटा रहे हैं इस से पहले हमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोची ने धर्मशाला स्टेडियम में पाकिस्तानी की क्रिकेटरों की तस्वीरे हटाई है सबसे पहले क्रिकेट क्लोफ इंडिया यानी की 7 C.I.I. नेइं इम्रान खान की तस्वीर हटाई फिर से लिस्टिती में देश का समर्थान है कि इस यह ही नहीं देश भर में कई अन्संग भी ऐसा कर रहे हैं एकसाइज स्पोर्स से लभकमार की रिपोर्ट तो देखा आपने आज की ट्रेंडिंग खबरों से हमने आपको रूबरू कराया आप उमीद करते हैं कि भारत और पाकिस्तान के मैच पर जो भी फैसला आएगा वो बी सी सी आई के तरफ से फाइनल हो जाएगा फिलाल हमें दे दीजे इजाज़त और हाँ हमारे चैनल नेक्स नाइन स्पोर्स को सब्स्क्राइब करना मुझेगा